नमस्कार दोस्तों, आज बताने वाला हूं कि कैसे आप crypto इनकम के केस में ITR फाइल करेंगे। हाँ जी दोस्तों, अगर आपकी Cryptocurrency में ट्रेडिंग करते हैं, आप Cryptocurrency में इन्वेस्ट करते हैं, वहाँ से अगर आप प्रॉफिट कमाते हैं, गेन कमाते हैं या लॉस कमाते हैं, तो कैसे आप ITR को फाइल करेंगे आज आपको बताने वाला हूँ। crypto वाली ITR कैसे फाइल करेंगे असेसमेंट ईयर 24-25 के लिए। सबसे पहले आपको फाइल पे जाना है, income tax return, file income tax return पे जाना है। यहाँ से असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करेंगे, करंट असेसमेंट ईयर है, असेसमेंट ईयर 24-25, ऑनलाइन फाइल करने वाले हैं, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। ठीक है, स्टार्ट न्यू फाइलिंग पे आ जाएंगे, इंडिविजुअल सेलेक्ट कर लेंगे, इंडिविजुअल हैं आप तो, इंडिविजुअल का मतलब होगा कोई एक सिंगल पर्सन है। ठीक है, तो इस केस में देखो ITR फॉर्म कौन सा सेलेक्ट होगा समझना। अगर आपकी crypto की इनकम है ओनली तो ITR-2 फाइल करेंगे। अगर आपकी सैलरी इनकम है और crypto इनकम है तो भी ITR-2 फाइल करेंगे। और अगर आपकी business इनकम है और crypto की इनकम है तो ITR-3 फाइल करेंगे। अगर आपकी सैलरी इनकम, business इनकम और crypto की इनकम है तो उस केस में भी ITR-3 फाइल करेंगे। और अगर आप शेयर ट्रेडिंग करते हैं, ठीक है, एफ एंड ओ ट्रेडिंग करते हैं और crypto भी करते हैं तो उस केस में ITR-3 फाइल करेंगे। शेयर ट्रेडिंग करते हैं normal, short term long term capital gain है तो ITR-2 फाइल करेंगे, और crypto भी है तो ITR-2 फाइल करेंगे। तो फॉर्म का सिलेक्शन बड़े ही केयरफुली से करना होता है। ठीक है, ITR-2 सेलेक्ट कर लिया। तो चलिए समझते हैं। उससे पहले बताना चाहूँगा, अगर आप हमारी Paid Services लेना चाहते हैं ITR filing की, crypto की ITR filing की, तो वो भी ले सकते हैं। Paid Services का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। सो, यहाँ से प्रोसीड विद ITR-2 पे क्लिक करेंगे। तीन स्टेप है, पहले में वैलिडेट, दूसरे में कंफर्म, तीसरे में वेरीफाई होता है। लेट्स गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। ठीक है, अब यहाँ रीज़न पूछता है कि ITR क्यों फाइल करना चाहते हैं। पहला, बेसिक एग्जाम्पशन लिमिट से ज़्यादा है मेरी इनकम इस वजह से, या फिर दूसरा, incometax के सेवन्थ प्रोवाइजो को कंप्लाई करता हूँ जिसकी वजह से मुझे फाइल करना है। ठीक है, सेवन्थ प्रोवाइजो ये चार है, इनमें से अगर आप किसी को कंप्लाई करते हैं तो उसकी वजह से फाइल कर सकते हैं। या तीसरा अदर, तो मैं पहले वाले ऑप्शन के ले रहा हूँ कि मेरी, मेरी जो टैक्सेबल इनकम है वो बेसिक एग्जाम्पशन लिमिट से ज़्यादा है, इसलिए पहले वाले ऑप्शन को ले लिया। ठीक है, बेसिक एग्जाम्पशन लिमिट कितनी है? ओल्ड टैक्स रिजीम में 2.5 लाख, न्यू टैक्स रिजीम में 3 लाख की लिमिट मिल जाती है आपको। ठीक है, पहले स्टेप में जनरल इन्फॉर्मेशन होगा और बाकी अदर शेड्यूल है जैसे इनकम शेड्यूल, डिडक्शन शेड्यूल और टैक्स से रिलेटेड शेड्यूल, शेड्यूल्स और अदर शेड्यूल्स। कंटिन्यू करेंगे। ये बोलता है कि न्यू टैक्स रिजीम से क्या आप बाहर होना चाहते हैं? नहीं, न्यू टैक्स रिजीम से बाहर नहीं होना चाहते। अगर आप बाहर होना चाहते हैं तो येस करना पड़ेगा। ठीक है, नहीं, हम न्यू टैक्स रिजीम में ही रहना चाहते हैं, डिफ़ॉल्ट है। इससे बाहर होंगे तो आई ई ए फाइल करना होगा। और सैलरी इनकम है तो उस केस में बस आपको ऑप्शन को ही येस नो करना होगा बस। उसके लिए सैलरी के केस में कोई अदर फॉर्म फाइल करने की जरूरत नहीं पड़ती। कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। डिडक्शन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पूछ रहा है, बोल रहा है कि eighty C eighty double C D का आपको डिडक्शन मिल जाएगा। एट्टी सी के डिडक्शन मिलता नहीं है अगर आप न्यू टैक्स रिजीम में रहते हैं। तो मैं एक बार देख लूँ कहाँ पे मिस कर रहे हैं हम कुछ। आ, ये सिलेक्ट कर लिया मैंने, एक मिनट यहाँ से हटा दें, ये तो नहीं चाहिए हमें। इनकम शेड्यूल्स के अंदर सैलरी से रिलेटेड इनकम, मेरी सैलरी से रिलेटेड इनकम नहीं है, आप चाहो तो यस नो कर सकते हो। ये यस पे ठीक है, कोई बात नहीं, रहने दो। कैपिटल गेन, हाँ ये कैपिटल गेन से रिलेटेड है, अपना वर्चुअल डिजिटल एसेट्स का कैपिटल गेन के अंदर ही आता है, तो इसको टिक कर लेना। साथ ही साथ शेड्यूल वीडीए भी भरना होगा आपको, ठीक है। इसके अलावा अदर सोर्स की कोई मेरी इनकम नहीं है, अगर आपकी होती तो आप सेलेक्ट कर लेना, सेलेक्टेड है कोई दिक्कत नहीं, स्पेशल इनकम बाकी सब ठीक है। कंटिन्यू करेंगे, कह रहा है कि तेरह शेड्यूल सेलेक्टेड है, ठीक है, कंटिन्यू कर रहे हैं। अभी बोलता है कि नो सेलेक्टेड डिफ़ॉल्ट में हम इसे बाहर नहीं हो रहे, अगर इससे बाहर होना चाहते तो यस करना पड़ेगा। नो सेलेक्टेड है, कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। अब देखो ये सब एग्जेम्पशंस है जो मिलेंगी, इसके अलावा <clears throat> deductions जो हैं इन सब का है, लेकिन इस केस में भी डिडक्शन जो है वो अलाउ नहीं होता, कुछ कुछ डिडक्शन अलाउ है, कुछ कुछ डिडक्शन अलाउ नहीं है, ठीक है। नो टैक्स रिजीम में डिडक्शन अलाउ नहीं होता। बाकी आगे भरेंगे डिटेल तो पता चलेगा, ठीक है। ये फॉर्म आ गया खुल के। सबसे पहले आता है जनरल इन्फॉर्मेशन। जनरल इन्फॉर्मेशन में बेसिक इन्फॉर्मेशन होती है, इसको देख के कंफर्म करना होता है। जैसे परमानेंट इन्फॉर्मेशन है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स है, फाइलिंग डिटेल्स और बैंक डिटेल्स। तो फाइलिंग डिटेल्स में आ जाते हैं, ठीक है। ये हम section one thirty nine sub section one due date से पहले फाइल कर रहे हैं। उसके बाद नीचे आ जाता है रेजिडेंशियल स्टेटस में रेजिडेंट हो गए, कंडीशन कौन सी पहली वाली सेटिस्फाइड कर रहे हैं, ठीक है। नो नो डायरेक्टरशिप है नहीं, नो इक्विटी शेयर अनलिस्टेड है नहीं, नो। सेव पे क्लिक कर दिया, बस कंफर्म पे क्लिक कर दिया। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन चली गई बेसिकली, तो जनरल इन्फॉर्मेशन होती है। सैलरी की इन्फॉर्मेशन पूछ रहा है तो कोई हमारी सैलरी इनकम है नहीं, अगर आपकी होती है तो आप दे सकते हैं। मैं कंफर्म पे क्लिक कर रहा हूँ, मेरी कोई सैलरी की इनकम नहीं है। कैपिटल गेन की इनकम पूछा है, कैपिटल गेन की इनकम जो होगी मेरी शेड्यूल वीडीए से होगी, ठीक है। तो इसको इसमें ये वाला ले लेते हैं ऑप्शन, किसी एक ऑप्शन को लेकर कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। कैपिटल गेन की इनकम यहाँ बनेगी, वो भी वीडीए से बनेगी, इसलिए सिर्फ मैं इस वाले ऑप्शन को लेके सेलेक्ट करके सेव करके आगे बढ़ रहा हूँ। वीडीए से इनकम अपने आप ही जब वीडीए वाला शेड्यूल भरेंगे तो ये कैपिटल गेन वाला जो शेड्यूल है ऑटोमेटिक भर के आएगा, इसलिए बस किसी भी एक ऑप्शन को टिक कर देना। मैं आपको दिखाऊंगा। लॉन्ग टर्म का आता है ये, देखो long term capital gain schedule एक सौ बारह ए भरना होता है। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन मेरा कोई भी नहीं है, अगर आपका कोई है तो आप दे सकते हैं, ठीक है। मैंने लॉन्ग टर्म वाले ऑप्शन पे टिक कर दिया था, इसीलिए ये शेड्यूल खुल के आया है।
इसके अलावा देखो शेड्यूल वीडी आ गया, इसी के अंदर इनकम जाती है, इनकम की detail, virtual digital assets, crypto currency को इसमें रखा गया है वर्चुअल डिजिटल एसेट्स के अंदर। इसके अंदर आपको इन्फॉर्मेशन देनी होती है crypto की कितनी आपकी इनकम बनी है। ऐड डिटेल्स पे क्लिक करेंगे, क्या क्या देनी होती है, सबसे पहले डेट ऑफ एक्विजिशन है और डेट ऑफ ट्रांसफ़र है। तो मेरे पास हैवी crypto की ट्रांजेक्शन है, लगभग तीन हज़ार प्लस ट्रांजेक्शन है, चौंतीस सौ छियानवे ट्रांजेक्शन, जहाँ पे ये है, मैं आपको दिखाता हूँ, देखो ये पर्टिकुलर आ गया, date of acquisition, date of transfer, head of income, capital gain, cost of acquisition और कंसिडरेशन रिसीव। ठीक है, तो ये तो है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और कंसिडरेशन रिसीव। पूरे साल की ट्रांजेक्शन है, चौंतीस हज़ार ट्रांजेक्शन है, मतलब तीन हज़ार चार सौ छियानवे ट्रांजेक्शन है, लगभग पैंतीस हज़ार के आसपास ट्रांजेक्शन है। तो इतनी बड़ी ट्रांजेक्शन की डिटेल को हम दे नहीं सकते, इसलिए एक्सेल शीट है मेरे पास और इसका कंसोलिडेटेड डिटेल दे रहा हूँ मैं। कंसोलिडेटेड डिटेल कैसे देंगे, पूरे साल की ट्रांजेक्शन है तो डेट ऑफ एक्विजिशन मैं यहाँ पे ले रहा हूँ एक चार, यहाँ से ले लेते हैं आगे डेट बढ़ा के एक चार तेईस कर लेते हैं। एक चार तेईस के तेईस से लेके इकतीस मार्च चौबीस के बीच की ट्रांजेक्शन है, कैपिटल गेन है। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितनी है, यह है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, इसको कॉपी कर लेते हैं, यहाँ करते हैं पेस्ट। ठीक है, ये आ गया कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। ठीक है, कंसिडरेशन रिसीव, कंसिडरेशन रिसीव कितना हुआ, ये कंसिडरेशन रिसीव हुआ है। ठीक है, तो इनकम कितनी बन गई, ग्यारह लाख बावन हज़ार की। कितनी बन गई, ग्यारह लाख बावन हज़ार की। ठीक है, ऐड पे क्लिक करेंगे तो मेरी ये इनकम आ गई, तो ग्यारह लाख बावन हज़ार की इनकम आ गई। कंफर्म पे क्लिक करूँगा, इस कितने परसेंट टैक्स लगेगा इसके ऊपर, थर्टी परसेंट का टैक्स लगेगा। ठीक है, अदर सोर्स की इनकम की बात करें तो कोई अदर सोर्स की इनकम है तो उसकी डिटेल देनी होगी। अदर सोर्स की मेरी कोई और इनकम नहीं है। इसमें कुछ इंटरेस्ट वगैरह है, देखो इंटरेस्ट आ गया, अट्ठाईस रुपये का इंटरेस्ट है, और वो भी ये जो इंटरेस्ट है इनकम टैक्स रिफंड का है, इनकम टैक्स रिफंड का इंटरेस्ट है। ठीक है, इसके अलावा कोई और अदर इनकम नहीं है। ठीक है, उसके बाद मैं आपको कैपिटल गेन भी दिखा रहा था कि कैपिटल गेन में कैस किस तरह से डिटेल और क्या-क्या भर के आएगी। तो अगर हम यहाँ देखें तो देखते हैं, चलिए दिखाता हूँ। देखो ये आ गया income from transfer of virtual digital assets, schedule video को भरा है तो उससे ये उठ के आया कैपिटल गेन। ठीक है, तो मैंने बताया था कि कैपिटल गेन के अंदर जब डिटेल आएगी, जब आप शेड्यूल वी डी ए भरेंगे यानी वर्चुअल डिजिटल एसेट्स की शेड्यूल्स को भरेंगे तो यहाँ पे आएगा। ये करंट ईयर लॉसेस है। ठीक है, कोई लॉस होता है आपका करंट ईयर में, उसकी डिटेल आप दे सकते हैं, वो लॉस यहाँ से एडजस्ट होगा। लेकिन crypto के केस में अगर आप लॉस कमाते हैं तो उसका बेनिफिट नहीं मिलेगा आपको, प्रॉफिट कमाएंगे तो उस केस में आपको उसके ऊपर टैक्स भरना पड़ेगा। समझ गए? ये नहीं कि प्रॉफिट कमाया तो लॉस उससे एडजस्ट कर देंगे, ऐसा नहीं हो सकता। उसके बाद है ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस, कोई ब्रॉड फॉरवर्ड लॉसेस है उसकी डिटेल, ठीक है। तो बेसिकली अगर आप गेन होते हैं, मतलब प्रॉफिट कमाते हैं crypto पे तो टैक्स देना पड़ेगा, और लॉस कमाते हैं तो उसका आप बेनिफिट नहीं ले सकते, ना ही प्रॉफिट से लेस कर सकते हैं उसको। मान लो सौ रुपये का प्रॉफिट कमाया, उसमें से पचास रुपये का लॉस है, तो पचास रुपये को तो जो लॉस कमाया वो तो आपको भूलना होगा, लेकिन सौ रुपये पूरे पे टैक्स देना पड़ेगा। ये नहीं कि सौ में से पचास लेस के बैलेंस अमाउंट पे टैक्स देना होगा, ऐसा नहीं है। फ्यूचर ईयर में कितना कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं लॉसेस, तो कैरी फॉरवर्ड लॉसेस कुछ भी नहीं है यहाँ पे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, special income schedule, special income, special income के शेड्यूल्स के ऊपर जा रहा है, बता रहा है कि भाई कौन कौन सा शेड्यूल है जो स्पेशल इनकम से रिलेटेड है या कहाँ पे आपकी स्पेशल इनकम बनी है। तो देखो ये बनी है income from virtual digital assets है, मतलब वर्चुअल डिजिटल एसेट्स का जो ट्रांजैक्शन हुई उसकी वजह से इनकम बनी है, थर्टी परसेंट का टैक्स बनेगा। ये देखो थर्टी परसेंट निकाल रहा है ये, तो लगभग तीन लाख पैंतालीस हज़ार का इनकम टैक्स बना देगा, ठीक है। इसके बाद बात करें तो डिडक्शन से, डिडक्शंस की डिटेल्स को पूछ रहा है कि भाई क्या क्या डिडक्शन है आपकी। हालांकि हम न्यू टैक्स रिजीम के अंदर हैं और न्यू टैक्स रिजीम में डिडक्शंस मिलते नहीं है। तो डिडक्शंस को मैंने कंफर्म कर दिया, कोई भी डिडक्शंस यहाँ पे मेरे को नहीं मिली। इसके अलावा कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम की बात करें, computation of tax credit, tax credit की बोल रहा है तो टैक्स क्रेडिट हम इस पर हमारे पे अप्लाई नहीं होगा। इसके बाद कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम, तो टोटल इनकम की बात करें तो ये ग्यारह बावन की टोटल इनकम कैलकुलेट हुई, अट्ठाईस रुपये का अदर इनकम है, तो टोटल ग्यारह बावन चार सौ रुपये की मेरी इनकम कैलकुलेट हुई, ठीक है। ये इनकम देख सकते हैं, जो टैक्स बनेगा वो इसी के ऊपर बनेगा। अब नीचे आ जाते हैं, जो फाइनल कॉलम है computation of total income, total income tax, मतलब टैक्स की जो कैलकुलेशन है उसकी डिटेल आएगी। तो देखो तीन पैंतालीस सात सौ बारह का टैक्स बना, इसके ऊपर तेरह हज़ार रुपये का हेल्थ एजुकेशन सेस मिला के टोटल जो टैक्स बना वो तीन चौरासी का बना, ठीक है। पच्चीस हज़ार रुपये का इस पर इंटरेस्ट पेनल्टी वगैरह लगा हुआ है। इंटरेस्ट लगता है जब एडवांस टैक्स की लाइबिलिटी आ जाती है, तो इसके ऊपर एडवांस टैक्स की भी लाइबिलिटी बन गई, क्योंकि दस हज़ार से ऊपर का जैसे टैक्स बनेगा एडवांस टैक्स की लाइबिलिटी बन जाएगी। तो जो अमाउंट पेबल बना वो तीन चौरासी आठ सौ का बना, ठीक है।
पे नाउ पे क्लिक है और पे लेटर पे क्लिक करके जा सकते हैं। पे लेटर का मतलब हो गया बाद में क्लिक करेंगे, ठीक है। अमाउंट पेबल ये है, ये भरना है मुझे। पे नाउ पे क्लिक करके पे भर पे करके और आईटीआर को फाइल कर सकते हैं। तो मैं अभी पे नहीं कर रहा क्योंकि मैं केवल अभी आपको फाइलिंग पर्पज़ से बता रहा हूँ कि कैसे भरना है आपको। प्रीव्यू रिटर्न पे जाएंगे, रिटर्न का प्रीव्यू दिखेगा आपको। उसके बाद यहाँ पे एग्री पे टिक कर देंगे, देन प्रोसीड टू प्रीव्यू पे आ जाएंगे। आईटीआर का फॉर्म इस प्रकार से आपको दिखेगा। प्रोसीड टू वैलिडेशन पे आएंगे, पे आ गए। हमारी I T R I T R two successfully validated है। प्रोसीड टू वेरिफिकेशन पे आ जाते हैं। वेरिफिकेशन पे आ गए। उसके बाद कह रहा कि वेरीफाई ITR और वेरीफाई now, तो मैं अभी वेरीफाई कर रहा हूँ, ई वेरीफाई कर रहा हूँ, इसलिए कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया सेलेक्ट करके। और यहाँ पे देखो वेरीफाई करने के बहुत सारे ऑप्शन है, आधार ओटीपी या डीएससी का यूज़ करके वेरीफाई कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको crypto की आईटीआर फाइल करनी है ऑनलाइन। वीडियो कैसे लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।